नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल लर्नो लाइक एक्सवाई जैड में दोस्तों आसका क्यूसर हमारा इस प्रकार से है यहाँ पर हमें तेन बॉक्स दे रखके हैं और यहाँ पर हमें केवल एक तेन पांच साथ नो ग्यारा तेरा इन संख्याओं में से यहाँ पर यह संख्याओं सेट करके उनका योग करके हमें तीस लाना है अर्थात हमें तीन विसम संख्याओं का योग तीस लाना है अर्थात यहाँ पर हमें यह दिखाना है कि तीन विसम संख्याओं का योग क्या होगा यहाँ पर तीस होगा तो इस क्यूशन को हम सोलो इस प्रकार से कर सकते हैं देखेगा यहाँ पर हम इस क्यूशन को सोलो करने के लिए एक संख्या लेते हैं तीन हम यह संख्या लेते हैं तीन यहाँ पर हम तीन संख्या लेते हैं और तीन को हम लिखते हैं इस प्रकार से यहाँ पर हम तीन का लेते हैं फैक 3 से इस प्रकार से या, 3 को दर्षा आते हैं, इस प्रकार से, यह साइन होता है कि मान हुध है, इस प्रकार से होता है, 3 गुणा, 2 गुणा, 1 इस का मान जो आएगा, भुव आएगा, 3, 6, 6, 6 अर्थात है फैक्टोरियल 3 का जो मान होता है वो 6 होता है इसका मतलब पहले बोक्स में यदि हम रख दे फैक्टोरियल 3 तो पहले बोक्स में हम क्या रख देते हैं फैक्टोरियल 3 अब हम देखते हैं कि जो हमने 3 लिया वो एक विसंसन क्या है लेकिन जो फैक्टोरियल 3 का मान होगा वो कितना होगा 6 होगा इसका मतलब यह जो फैक्टरियल 3 का मान होगा यहां पर कितना होगा 6 इसका मतलब 6 में हम कितने जोड़ेंगे कि हमारे पास 30 आ जाए इसका मतलब अब हमें 24 और लाना है ऐसी 2 संकेयं लेंगे जिनका यह कितना होगा 24 होगा तो एक बोक्स में हम ले लेंगे कितने ग्यार है सोरी एक box में ले लेंगे हम कितने 9 और एक box में ले लेंगे हम 15 तब हम यहां पर देखते हैं 15 और 9 24 और 24 और यहां पर factorial 3 का मान जो होगा वो कितना होगा 6 होगा इसलिए इनका योग कितना आएगा 30 आएगा तो इस प्रकार से हम ये संकें लेते हैं इस box में एक तो लेंगे factorial 3 दूसरे लेंगे 9 और तीसरे लेंगे 15 इसका मतलब 6 प्लस 9 प्लस 15 बराबर 30 इस प्रकार से हमारा ये answer होता है और इस प्रकार से हम ये question कर सकते हैं थैंक्यू दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें इसी प्रकार के latest वीडियो की जानकारी के लिए थैंक्यू